दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NLC इंडिया लिमिटेड की तरफ से Diploma और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग अलग ब्रांचों के लिए वैकेंसी है, फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है और ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका NLC इंडिया लिमिटेड की तरफ से जारी किया गया है। ये आपकी एक नवरत्न कंपनी है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। यहाँ पर आपकी अलग अलग पोजीशंस के लिए वैकेंसी है। Diploma और बी बी टेक वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स एलिजिबल हैं। ऑल ओवर इंडिया से एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं और वर्क लोकेशन भी यहाँ पर आपकी इंडिया के अलग अलग स्टेट में रहने वाली है। सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर ओवरमैन के लिए। यहाँ पर आपको एस वन ग्रेड की सैलरी मिलेगी। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर सर्वेयर के लिए। यहाँ पर भी आपको एस वन ग्रेड की सैलरी मिलेगी। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सिरदर के लिए। यहाँ पर आपको एस जी वन ग्रेड की सैलरी मिलेगी। यहाँ पर जो है आपकी पोस्टों को कैटेगरी वाइज बांटा गया है। और इसी के साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस पोस्ट के लिए यहाँ पर कितनी वैकेंसी रहने वाली है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो सबसे पहली पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर ओवरमैन ट्रेनी के लिए। यहाँ पर आपसे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में Diploma मांगा गया है इन माइनिंग या फिर माइनिंग इंजीनियरिंग में या फिर इसके इक्विवेलेंट में जो भी ब्रांचें आती हैं, अगर आपने इनसे Diploma किया है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर सर्वेयर ट्रेनी के लिए। यहाँ पर आपसे Diploma मांगा गया है माइनिंग या फिर माइनिंग इंजीनियरिंग में या फिर माइन सर्वे और में करके दिया है। अगर आपने Diploma या फिर बी बी टेक किया हुआ है सिविल इंजीनियरिंग से तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और लास्ट वैकेंसी में यहाँ पर आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में बताया है, अगर आपने Diploma किया है या फिर डिग्री की है एनी सब्जेक्ट में, या फिर अगर आपने बी बी टेक या Diploma किया है माइनिंग इंजीनियरिंग में तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आपकी क्रूशियल डेट के बारे में। तो यहाँ पर आपका जो है कट ऑफ रहने वाला है एक ग्यारह दो हज़ार बाईस के हिसाब से। यहाँ पर पोस्टें आपकी एस वन ग्रेड और एस जी वन ग्रेड की रहने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर आपका अलग अलग एज कट ऑफ रहने वाला है। और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके रिलैक्सेशन के बारे में। तो यहाँ पर एस सी एस टी को पाँच साल का और ओ बी सी को तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है।
अब बात कर लेते हैं आपके पे स्केल के बारे में। तो यहाँ पर आपको एस वन ग्रेड की पोस्ट में सैलरी इकतीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपए प्रति मंथ मिलेगी और एस जी वन ग्रेड में सैलरी आपको छब्बीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख दस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलेगी। एवरेज सी टी सी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके प्लेस ऑफ पोस्टिंग के बारे में। तो पोस्टिंग यहाँ पर आपकी ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी हो सकती है। रिजर्वेशन और रिलैक्सेशन यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के गाइडलाइन के अनुसार मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम के आधार पर रहने वाला है। क्वेश्चन पेपर में यहाँ पर आपसे पार्ट वन और पार्ट टू में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहले पार्ट में आपसे नॉन टेक के तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और दूसरे पार्ट में आपकी सब्जेक्टिव डिसिप्लिन से सत्तर नंबर के सत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके लिए आपको यहाँ पर दो घंटे का समय मिलेगा। क्वेश्चन पेपर यहाँ पर आपका सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही होगा। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि आपकी कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। और जनरल कंडीशंस में आपको बताया है only Indian nationals are eligible to apply, यानी ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं how to apply, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो अप्लाई लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। तो यहाँ पर आपकी अलग अलग पोस्टों के हिसाब से आपकी एप्लीकेशन फ़ी भी अलग अलग रहने वाली है। जैसे सबसे पहली पोस्टें यहाँ पर आपकी रहने वाली हैं जूनियर ओवरमैन और जूनियर सर्वेयर के लिए। यहाँ पर you are, E W S और ओ बी सी के लिए जो आपकी टोटल फीस रहने वाली है वो रहेगी पाँच सौ पंचानवे रुपये। और यहाँ पर S C, S T, P W D और एक्स सर्विसमैन को एप्लीकेशन फ़ीस में कंसेशन दिया गया है, लेकिन प्रोसेसिंग फ़ीस यहाँ पर आप इनकी दो सौ पंचानवे रुपये रहेगी। और लास्ट पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है सिरदर के लिए। यहाँ पर U R, E W S, O B C के लिए एप्लीकेशन फ़ीस जो है टोटल चार सौ छियासी रुपये रहेगी। S C, S T, P W D और एक्स सर्विसमैन के लिए एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर दो सौ छत्तीस रुपये रहेगी। एप्लीकेशन फ़ीस आप यहाँ पर ऑनलाइन पे कर सकते हैं। और जब आप अपना फॉर्म ऑनलाइन करेंगे तो यहाँ पर आपको आपकी जो भी पीडीएफ हैं, जेपीजी फाइलें हैं, उनका यहाँ पर क्राइटेरिया दिया गया है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके ऑनलाइन डेटों की। तो फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं दो दिसंबर से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी तीस दिसंबर रहने वाली है। तो जो भी दोस्त हमारे Diploma और बी बी टेक किए हुए हैं, अगर आप इनके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।